हेलो व्रीवन कैसे हो आप सब वेलकाम बेक टो मैं चैनल दूस्तों हज फिर से मैं आपके साथ एक मेकप लुक शेयर करने जा रही हूँ जो कि मैंने बड सावितिरी पूजा के लिए क्रेट किया है इसके लिए मैं गार्नियर का ये क्लिंजिंग वॉटर है इससे अपने फेस को अच्छे से कर रही हूँ क्लीन और अब मैं अपने फेस पर अप्लाए कर रही हूँ आइस क्योंकि गर्मियों में मेकप को लॉंग लास्टिंग रखने के लिए ये स्टेप बहुत ज़रूरी है यह क्या करता है दोस्तों गर्मियों में हमारे मेकप को ग्रीसी होने से बचाता है विकाज इसके जो प्रॉपर्टी है वो सीवं को रेगुलेट करने वाली है अब मैं अप्लाए कर रही हूँ प्लम का ये मॉस्च्राइजर एंड गाइस ये जल मॉस्च्राइजर है और आप्लाइब कर रही हूँ और यह प्राइमर मुझे काफी अच्छा लग रहा है बिकॉज यह थोड़ा सा टेंटेड प्राइमर है मुझे असा लगता है कि अगर मैं सिर्फ यह प्राइमर लगां कुछ ना लगाँ तब भी अच्छा लगेगा और यह है शुगर की बी-बी क्रीम इसको मैं मिक्स करी हूं लेकमे 9-5 की लुमिनिट क्रीम से और इसको इन दोनों को मिक्स करने के बाद जा मैंने अपलाई किया था ना गाइस तो बहुत ही अच्छा फ्लॉलेस लुक आया था और काफी लॉंग लास्टिंग भी था गर्मी के हसाब से काफी देर तक मेरा मेकप टिका रहा और अब इसको मैं सेट करी हूं लेकमे के कॉम्पैक्ट से क्योंकि फांडेशन बीबी क्रीम वगरा को अपलाई करने के बाद सेट करना बहुत ज़रूरी है और इसके बाद मैंने यह ली है मेकप रेगुलेशन की आई पैलेट और इससे मैंने एक सिंबल स से ब्लाइन डौर करी हूं और अब मैं यह बल्श लगा रही हूं और अपने चीक्स को थोड़ा सभ पीची करी हूं विकॉस है जो मेरा बलश है यह पीच कलर का है और अब मैं अपने मेकप को कर रही हूँ, सेट इस मेकप फिक्सर से और उसके बाद मैंने ये लगाई है आई लैशेज और इस आई लैशेज पर मैंने फुल वीडियो आपके साथ शेयर किया हुआ है उपर आई बेटन पे क्लिक करके आप देख सकते हो और उसके बाद मैं इसको Blue Heaven के मशकारा से कर रही हूँ थोड़ा से सेड और इसके बाद मैंने ये ली है Swiss Beauty की लिप लाइनर और से अच्छे से ड्रॉ करने के बाद मैंने ये लिप्स्टिक लगाई है और ये लिप्स्टिक भी Swiss Beauty की ही है इन सारी चीज़ों को करने के बाद मैं आई हैस्टाइल पर एक सिंपल सूबर सा हैर लुक मैंने क्रियेट किया था और इस पे फुल वीडियो मैं आपके साथ जल्द ही शेयर करूंगी और इसके बाद मैंने यह ज्वैलरी पहनी है इनको मैंने मीशो से ओर्डर किया था एंड आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएगा दोस्तों कि आपको मेरा यह लुक कैसा लगा